भारतीय जनता पार्टी जो बोलते हैं मोदी की गारंटी है, दो करोड़ युवकों को प्रत्येक वर्ष रोजगार देंगे, चौदह में उन्होंने कहा एक भी रोजगार किसी बच्चे बच्चियों को नहीं मिला। आप लोग को देखना है कि लोकतंत्र बचाना है।
News4Nation देख रहे हैं हम बाल मुकुंद। भागलपुर विधायक ajit sharma द्वारा पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर झंडोत्तोलन किया गया। वहीं झंडोत्तोलन उपरांत भागलपुर विधायक केंद्र सरकार पर जमकर बरसे और महंगाई, बेरोजगारी, साथ ही साथ पंद्रह लाख लाख रुपए प्रत्येक व्यक्ति को देने की मांग को दोहराया और कहा कब भारत सरकार, केंद्र सरकार भारत को, भारत के लोगों को नौकरी, रोजगार और पंद्रह लाख रुपया देंगे। साथ ही साथ bihar में, में होने वाले भारत न्याय यात्रा को में भारी भीड़ जुटाने की बात कही और जनता को भी उनका हाथ मजबूत करने की बात कही। आइए हम सुनवाते हैं भागलपुर विधायक ajit sharma द्वारा क्या कहा।
हैं और लोग तो लगा ही रहे हैं, लेकिन अभी तक कोई निर्णय हमें खबर नहीं है। लेकिन आज गणतंत्र दिवस के अवसर पर हम चाहेंगे पूरे देशवासी संविधान को याद करें, संविधान को बचाने का काम करें और भारत को एक रख के हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई सबको जोड़ के सबका विकास करें और बच्चे बच्चियों को रोजगार मिले।
तो महागठबंधन एक रह पाएगी क्या विधायक जी?
कहा
भाई आज कहा कि गणतंत्र दिवस के अवसर पर आप गठबंधन की बात कर रहे हैं, आज तो गणतंत्र दिवस की बात कीजिए। ये 1950 में संविधान बचा जिससे ये देश चलता है, पहले उसकी बात करिए, उसकी रक्षा करिए, उसके बाद भी जब जनता की ताकत पर बिल्कुल सब चीज़ ठीक रहेगा और देश का विकास होगा।
bihar में कहा जा रहा है कि Congress के तेरह विधायक जो है जदयू के संपर्क में है, मुख्यमंत्री लगातार उनसे संपर्क बनाए हुए हैं, तो क्या लगता है Congress में भी टूट की संभावना जताई जा रही है?
आप पहले ये बताइए, आप तेरह की बात करें, एक भी विधायक का नाम लीजिए जो कि कहीं जा रहा है। Congress पार्टी भारतवर्ष को आज़ाद कराने से लेके उस समय जब आज़ाद हुआ तो एक पिन बनाने की फैक्ट्री भारत में नहीं था, और आज जो विकास हुआ है, चाहे आईआईएम हो, आईआईटी हो, जो भी हो, सब Congress ने किया है। आप Congress पार्टी के टूटने की बात करते हैं, एक भी विधायक किसी के टच में हो तो यह बताइए, कहीं Congress पार्टी नहीं जाने वाला है। Congress पार्टी देश के हित में, बच्चे बच्चियों के हित में, जनता के हित में एक रहेगा और देश का विकास करेगा। अवसर पर हम आपके मीडिया बंधु की तरफ से पूरे देशवासियों को शुभकामना देते हैं, बधाई कर देते हैं और पूरे भागलपुर वासियों को भी देख रहे हैं जिस तरह से उमंग है लोगों में। और आपको बता दें, ये 1950 में जो संविधान बचा, जिसको आज केंद्र सरकार उसको ख़त्म करने की कोशिश कर रही है, हमारे आदरणीय नेता rahul gandhi जी आज निकले हैं भारत जोड़ो न्याय यात्रा में, और आज के दिन 26 january है, तो हम सबसे आह्वान करते हैं कि जो भारतीय जनता पार्टी जो बोलते हैं मोदी की गारंटी है, दो करोड़ युवकों को प्रत्येक वर्ष रोजगार देंगे, चौदह में उन्होंने कहा एक भी रोजगार किसी बच्चे बच्चियों को नहीं मिला।
आप लोग को देखना है कि लोकतंत्र बचाना है और आदरणीय rahul gandhi जी जो भारत जोड़ो न्याय यात्रा में निकले हैं, अभी असम से होते हुए bihar 29 january को आएंगे। हम चाहेंगे कि सब लोग मिलजुल के भारतवर्ष के सभी नागरिकों को न्याय मिले, उनको नौकरी मिले, एक महंगाई कम हो। इसके लिए हम चाहेंगे 26 january को याद करते हुए गणतंत्र दिवस के अवसर पर हम सबसे आह्वान देशवासियों से करते हैं, आइए Congress पार्टी rahul gandhi को मजबूत करके देश को बचाने का काम करिए, युवकों को रोजगार देने का काम करिए। गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं।